नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आसीस राजेंदर कुमार और आज चर्चा करूँगा मैं रिशवपंद को लेकर यू तो रिशवपंद पर काफी बातचीत होती है चाहे वो मैदान में हो या मैदान के बाहर हो उनकी आलोचना केरीजिये या आए दिन होती है लेकिन इस बीच बहरत बना अंगलदेश के वीजो टी टून्टी शीरिज खेले जा रही है उसको लेकर भी एक बार फिर से रिशवपंद के नाम पर चर्चा हो रही है और चर्चा हो रही है उनकी खराब प्रदूशन को लेकर उनकी विकिटीपिंग स्कि के वाहाण पर ये बताया कि रिख tapant युवा विकट-कीपर बन लाज है उनके पास टैलंट है कि दोड़ी और झालकती है लेकिन की वभ contour में कि कोड़ी बहुत ज़लक्टी। लेकिन आयुकर जिस तरिकें विप्तरेंगा कि उनका खेटी कीपर जाए तो जब सवर्वकांगोली के और से ऐसा बयान सामने आता है तो साफ तोर पर नजर आता है कि टीम इंडिया मैनेजमेंट है वो अभी रिशवपन्त को काफी मौके देना चाहती है साथी साथ रिशवपन्त जेतने उम्दा खिलाडी है वो चाहते हैं कि थोड़ा समय मिल ताकि आने वाले टीटउन्ती वर्ल्ड कप को जहन में रखते हुए रिशवपन्त जैसे धाकड बल्लेबाज को टीम में अच्छी तरीकी से जगह बनाने के लिए प्रतिवद्द किया जाए साथ ही उनको लगातार मौके दिये जाएंगे उसके साथ ही उनका खेल भी सुद है वो महसूस हुए लेकिन उसको अनोंने रन आउट किया एक स्टंप किया जिसकी वहिसे उनके दवाब कम हुए डियारेस को लेकर रिशवपन्त के अंदर वो चत्राई नेजर नहीं आती है जो माहिंदर शिंग धोनी के अंदर नेजर आदे क्योंकि पहले टीटोंटी में एक डियारेस भी उन्होंने खड़ाब कर आया था जब जो समय सरकार है मेंगाद इसके पाएं हाथ के धाकड़ बल्लेवाज उनकी एक बॉल बल्ले के करीब से निकलत हुए उनके हाथों में चलीगी और अपील कर दिनोंने आउट की जिसे एमपार ने नकार दिया उसके ब बल्लेवाज और यह बारतिये टीम में संजू सेमसं उनको आखरकार का मौका मिलेगा यह सवाल है खेर अगर अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओ इसे लाइक करें और चैनल इन खबर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ना भूल इन खबर चानल को सब्स